दोस्तों, क्या आप एक ऐसी औरत के बारे में जानते हैं जो थी तो मिडिल क्लास फैमिली से, लेकिन आज वो एक अमीर घर यानी कि करोड़पति बहू बन गए हैं। ऐसा इस महिला ने क्या किया जो आज इन्हें इतनी शोहरत हासिल है? इस महिला की शादी किस अमीर आदमी से हुए है? वैसे ये आज जिस आराम से रानियों की तरह अपनी जिंदगी काट रहे हैं, इसे देखकर तो आपके होश उड़ जाएंगे, लेकिन आखिर इसके गरीबी से अमीर के दिनों में आने की शुरुआत कहां से हुई? चलिए आपको इसके बारे में पूरी जानकारी देते हैं और बिना देर किए वीडियो को शुरू करते हैं। इस महिला का नाम है नीता अंबानी, जिन्होंने लोगों को अपने महंगे महंगे शौक से हैरान कर दिया है। ये है तो तीन बच्चों की मां, लेकिन उन्होंने अपने आप को इस तरह से मेंटेन किया है कि कोई भी इन्हें देखकर तीन बच्चों की मां कहीं नहीं सकता। उनके लाजवाब खूबसूरती और बेमिसाल फिटनेस के सामने तो 16 साल की लड़कियों के भी चमक फीकी पड़ जाते हैं। नीता अंबानी अपनी लाइफस्टाइल की वजह से हमेशा जाने जाते हैं, क्योंकि आज तक कोई कितना ही रईस क्यों ना हो, लेकिन उसे भी अपनी सुबह की शुरुआत तीन लाख रुपए की चाय से करते हुए नहीं देखा होगा। लेकिन नीता अंबानी जब तक तीन लाख रुपए की चाय नहीं पीते हैं तब तक इनके सुबह नहीं होती है। उनके बहुत से शौक हैं जिनके बारे में सुनकर आप भी तंग रह जाएंगे। जैसे नीता अंबानी को कीमती साड़ियां और लहंगे पहनने का बहुत शौक है, इसलिए यह अक्सर किसी भी फैमिली फंक्शन में महंगे महंगे साड़ियां में नजर आते हैं। नीता अंबानी अभी कुछ समय पहले एक फैमिली फंक्शन की रौनक बढ़ाते हुए देखे गए थे। इन्होंने फंक्शन में आठ किलो के पट्टू साड़ी पहने थे, जिसमें ये बहुत ही ज्यादा खूबसूरत लग रहे थे। ये साड़ी देखने में जितनी कीमती और चमक रहे थे, उससे कई गुना ज्यादा इस साड़ी का प्राइस था। जब लोगों ने साड़ी का प्राइस सुना तो उनके भी होश उड़ गए, क्योंकि यह पट्टू साड़ी करीब चालीस लाख रुपए के थे। चलिए फिर इनकी पिछले जिंदगी में चलते हैं और जानते हैं कि यह कहाँ की रहने वाली है और यह कैसे एक जानी मानी हस्ती बने। नीता अंबानी का जन्म एक नवंबर उन्नीस सौ तिरसठ को मुंबई में हुआ था। यह एक मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हैं। आज के समय में जो यह आलीशान जिंदगी जी रहे हैं, उस समय इन सबके ख्वाब देखा करते थे। उनके पिता का नाम रविंद्र भाई दलाल था। ये बिरला कंपनी में उच्च अधिकारी थे और उनकी माता का नाम पूर्णिमा दलाल था। यह एक हाउसवाइफ है। नीता की मां का सपना था कि नीता अंबानी एक चार्टर्ड अकाउंटेंट बने, लेकिन नीता को इन सब में बिल्कुल भी दिलचस्पी नहीं थी। नीता को भारतीय क्लासिक डांस भरतनाट्यम करना बहुत ही अच्छा लगता था और वह चाहते थे कि वह एक अच्छी भरतनाट्यम डांसर बने और इसी में अपने करियर को आगे बढ़ाए। नीता ने अपनी शुरुआती पढ़ाई रोज मैनर गार्डन स्कूल से पूरी की और आगे की पढ़ाई इन्होंने Narsee Monjee college of commerce and economics से की। नीता अंबानी की जब पढ़ाई पूरी हो गई तो ये छोटे से स्कूल की टीचर बन गए और इन्होंने बच्चों को पढ़ाना शुरू कर दिया। नीता अंबानी को स्कूल से सिर्फ आठ सौ रुपये महीना का मिलता था। नीता अंबानी को डांस से जितना लगाव था ठीक उतना ही पढ़ाई से भी था। एक बार की बात है जब नीता भरतनाट्यम डांस कर रहे थे तभी धीरूभाई अंबानी ने उन्हें देख लिया। धीरूभाई अंबानी को नीता की मासूमियत और सादगी बहुत ज्यादा पसंद आई। साथ ही कोकिला अंबानी जो कि धीरूभाई अंबानी की पत्नी थे, उनको भी नीता अंबानी बहुत पसंद आई। इसी चलते धीरूभाई अंबानी ने नीता अंबानी को एक दिन फोन किया, लेकिन नीता को विश्वास नहीं हो रहा था कि इतनी बड़ी हस्ती उनसे मिलना चाहते हैं। इस बात को नीता ने ज्यादा सीरियसली नहीं लिया। कुछ समय बाद दोबारा धीरूभाई अंबानी ने नीता को फोन किया और बोले कि मैं धीरूभाई अंबानी बोल रहा हूँ, इसको मजाक समझते हुए नीता अंबानी ने फोन पर धीरूभाई अंबानी से कहा कि मैं एलिजाबेथ बोल रही हूं, लेकिन बाद में नीता अंबानी को पता चला कि वो सच में धीरूभाई अंबानी है। नीता अंबानी थोड़ी चुलबुली टाइप के थे। जब अगली बार धीरूभाई अंबानी ने नीता को फोन किया तो उनके पिताजी ने फोन उठाया और वो उनकी आवाज सुनकर पहचान गए कि यह कौन है। इस पर धीरूभाई अंबानी ने नीता अंबानी से मिलने के लिए कहा, लेकिन नीता अंबानी इनसे मिलने के लिए तैयार नहीं थे। इस पर उनके पिता ने इन्हें जबरदस्ती धीरूभाई अंबानी जी के ऑफिस भेज दिया और अपने पिता की बात मानकर यह ऑफिस चले गए। जैसे ही नीता अंबानी धीरूभाई अंबानी के सामने गए तो धीरूभाई ने कहा कि मैं तुम्हें अपने घर के बहू बनाना चाहता हूँ, तुम मेरे घर आओ। इस इनविटेशन को नीता ने एक्सेप्ट कर लिया और फिर नीता उनके घर चले गए। जब नीता उनके घर गए तो वह उनके घर को देखते ही रह गए, क्योंकि धीरूभाई अंबानी का घर देखने में बहुत ज्यादा खूबसूरत और शानदार था। उस समय वहां Mukesh Ambani भी मौजूद थे। यहां से दोनों का सिलसिला शुरू हुआ और ऐसे ही दोनों एक दूसरे के करीब आ गए। जब नीता अंबानी की शादी की बात बढ़े तो नीता ने Mukesh Ambani के सामने एक शर्त रखे कि मैं आपके घर की बहू बनकर अपनी पहचान नहीं खोना चाहती हूँ, मैं इंडिपेंडेंट वुमेन हूँ, इसलिए मैं शादी के बाद भी अपनी नौकरी को ऐसे ही जारी रखना चाहूंगी। इस पर Mukesh Ambani राजी हो गए और साल एक हज़ार नौ सौ पिचासी आठ मार्च को इन दोनों की शादी हो गया। वैसे क्या आप नीता अंबानी के बारे में पहले से यह सब जानते थे? कमेंट सेक्शन में हमें लिखकर जरूर बताएं। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें।